आ जाएगा। पिछली साल प्रॉफिट कितना हुआ? हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल Commerce guruji पर। और आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं not for profit organisation. इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं बताना चाहूँगा आपको एक छोटी सी चीज़ कि जो बच्चे लाइव क्लासेस लेना चाहते हैं मेरे टॉपर्स बैच या जो सीरीज़ जो चल रही है वो ले सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर मेरा अबाउट सेक्शन में है nine six nine zero one zero five zero four seven. वहाँ आपको वन टाइम फीस में वो आपको लाइव क्लासेस तीनों सब्जेक्ट के अकाउंट्स ईको बिजनेस की मिल रही है। अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद मैं गारंटी देता हूँ कि ये जो एनपीओ का बवाल रहता है ना हमारे माइंड में कि ये एनपीओ है क्या, क्या दिक्कतें आती हैं एनपीओ में, क्या परेशानियाँ आती हैं एनपीओ में, इस पूरी वीडियो को देखने के बाद आपके माइंड में एक भी डाउट नहीं रहेगा, क्योंकि मैं इतने प्यार से इस चैप्टर को आज कवर करने वाला हूँ और अपना बेस्ट से बेस्ट दूँगा। गारंटी है यूट्यूब पर इससे अच्छी आपको बेस्ट एक्सप्लेनेशन वीडियो नहीं मिलेगी। प्लीज एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि वीडियो में कमेंट जरूर कर देना, शेयर कर देना, लाइक कर देना और पहली बार अगर हमारे चैनल से जुड़ रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। Not for profit organisation. देखिए, जो भी हमारी एंटरप्राइजेस होती हैं, एंटरप्राइजेस यानी कि हमारे बिजनेसेस, वो कुछ ना कुछ मोटिव पर चलती हैं, वो कुछ ना कुछ मोटिव पर चलती हैं और उनका मोटिव क्या होता है सर? प्रॉफिट कमाना। भाई हम बिजनेस क्यों स्टार्ट करेंगे? प्रॉफिट कमाने के लिए, पैसा कमाने के लिए। और जो हमारे एनपीओ होती हैं, एनपीओ यानी कि not for profit organisation, उसका भी ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट कमाना होता है? नहीं सर, इसीलिए इनके नाम में दे रखा है not for profit. वो ऑर्गेनाइजेशन जो प्रॉफिट कमाने के लिए नहीं बनी है। मैं आपको बता दूँ, वो ऑर्गेनाइजेशन जो प्रॉफिट कमाने के लिए नहीं बनी है। इस चैप्टर से रिलेटेड आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और इसके चैप्टर की पीडीएफ मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच कर दूँगा, वहाँ ले लीजिएगा। तो मतलब क्या है सर, Not for profit organisation इसलिए बनी है कि जो इस सोसाइटी के पर्सन हैं या जो इस ऑर्गेनाइजेशंस के मेंबर हैं उनको सर्व कर सके, उनकी मदद कर सके, उनको सर्विस दे सके, है ना। जैसे कि हमारी एजुकेशनल होते हैं, कुछ कुछ हेल्थ से रिलेटेड होती हैं, कुछ रिलीजियस से रिलेटेड होती हैं, इनको मदद कर सके। और इनका जो मोटिव होता है वो सर प्रॉफिट कमाना नहीं होता, पहली बात। तो ये कौन-कौन सी एनपीओ हो सकते हैं सर? जो हमारे स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं, हॉस्पिटल्स हैं, पब्लिक हॉस्पिटल्स, सोसाइटीज वगैरह हैं, promotion of sports, art and culture, ये सारे हमारे एनपीओ का पार्ट हैं। और इनको चलाने के लिए इनको फंड्स की जरूरत पड़ती है, पैसों की जरूरत पड़ती है, और ये फंड्स नॉर्मली आता है इनके मेंबर्स से या इनके ट्रस्टी से, या फिर अब इन्हें कोई डोनेशंस दे, या इनने अपने कुछ चार्ज रखे हैं मेंबरशिप के, उसकी फीस, या इनके कुछ साल बाई साल के सब्सक्रिप्शंस होते हैं, वो सारी चीज़ें ये नॉर्मली इनके पास पैसा आने का जरिया है, इन इन जरियों से इनके पास पैसा आता है। ठीक है, तो भाई ये एंटिटी क्या है सर? ये एनपीओ है। ठीक, पर्पस क्या है इसका सर? पर्पस है हमारी सर्विस प्रोवाइड करना। ये एक चैरिटेबल सोसाइटी है, ट्रस्ट है, जो कि किसी भी इंडिविजुअल द्वारा नहीं बनाया गया, ये बिलोंग्स करता है सोसाइटी के लिए। प्रॉफिट इसका मेन जरिया नहीं है। ठीक, तो आगे बढ़ते हैं इसको समझने के लिए। फंड्स मैंने बता दिया कहाँ कहाँ से आते हैं। तो भाई इनके पास फंड्स आते हैं तो ये अपने कुछ स्टेटमेंट बनाते हैं जिनको हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट कहते हैं। एनपीओ में कौन-कौन से स्टेटमेंट बनते हैं? पहला स्टेटमेंट बनता है आपका receipts and payment account, receipts and payment account. उसके बाद आता है इनका इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, सबको सीखेंगे बारी बारी से। इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, और उसके बाद जो थर्ड आता है वो है इनका बैलेंस शीट।
बैलेंस शीट। बारी बारी से हम समझेंगे कि रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में क्या है, कैसे है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में क्या है, कैसे है, और बैलेंस शीट में हमारा क्या है, कैसे है, ये सारी चीज हम समझेंगे। ठीक, चलिए सबसे पहले मैं बात करता हूं आपसे रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट की। Receipt and payments account just like करता है हमारी कैश बुक की तरह। क्या आपको याद है जब हम क्लास इलेवेंथ में कैश बुक को बना रहे थे? सर नहीं याद, कोई दिक्कत की बात नहीं है, सर काय के लिए है। कैश बुक का मतलब क्या होता है? कैश बुक एक हमारी ऐसी बुक होती है जो सिर्फ कैश से ही रिलेटेड ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करती है, यानी कि अगर इसमें पैसा आया होगा या गया होगा तभी रिकॉर्ड किया जाएगा, वरना नहीं किया जाएगा। तो जिस तरीके से मैं आपको बता दूं, जैसे हमारा कैश बुक का फॉर्मेट होता है, सेम उसी तरीके से रिसीप्ट्स एंड पेमेंट अकाउंट का फॉर्मेट होता है, क्योंकि कैश बुक एक रियल अकाउंट है। तो इसमें क्या होता था, रियल का रूल क्या होता था, debit what comes in, credit what goes out. ऐसे ही रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में क्या होगा, डीआर में क्या आएगा सर, सारी रिसीप्ट्स, सारी रिसीप्ट्स यहां अमाउंट, और सीआर साइड में क्या आएगा, सारे पेमेंट्स। जैसे ही आपका ये रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट शुरू होता है, शुरुआत में कुछ ना कुछ पैसा हमारे पास होता ही है, जिसको हम यहां डालते हैं to balance BD, opening balance. अब वो डिपेंड करता है कि आपको वो कैश का बैलेंस दे रखा है या बैंक का बैलेंस दे रखा है। अगर आपसे कह रखा है कि क्वेश्चन में आपको जो बैलेंस दे रखा है वो ओवरड्राफ्ट करके दे रखा है, ओवरड्राफ्ट करके दे रखा है, यानी कि वो माइनस में बैलेंस है या क्लोजिंग बैलेंस दे रखा है, ठीक है ना। ओपनिंग बैलेंस अगर ओवरड्राफ्ट का दे रखा है तो वो बाई साइड में आता है, क्योंकि इट मींस बैंक ओवरड्राफ्ट का मतलब क्या होता है कि हमारे जो बैंक बैलेंस है वो माइनस में है, तो उसे हम यहां डाल देते हैं बाय बैलेंस बीडी। अगर क्वेश्चन में आपको दे रखा है तो शुरुआत में ही by balance BD opening balance और यहां बैंक ओवरड्राफ्ट। उसके बाद क्या करते हैं, जितना भी पैसा आपके पास आता है उसको रिसीप्ट साइड में, और जितना भी पेमेंट आपके पास से जाएगा उसको पेमेंट साइड में। कैसे सर, रिसीप्ट कौन कौन सी हो सकती है? भाई आपको बस एक लॉजिक लगाना है कि पैसा आ रहा है, बस ये देखना है कि पैसा आ रहा है या जा रहा है।
नगद कौन कौन से सर? सब्सक्रिप्शंस होते हैं। सब्सक्रिप्शन क्या होते हैं? जो भी हमारी एनजीओ होती हैं उन्होंने अपने कुछ सब्सक्रिप्शन चार्जेस रखे हैं। जैसे आपने मान लो अमेज़न वगैरह देखी हो, अमेज़न प्राइम देखी हो, नेटफ्लिक्स, इनके कुछ चार्जेस होते हैं जिन्हें सब्सक्रिप्शन का नाम दिया जाता है। ऐसे ही इनके सब्सक्रिप्शन होते हैं। सारा अमाउंट आएगा इसमें, क्योंकि इसमें सारा पैसे से मतलब है, डिपेंड नहीं करता किस ईयर का आ रहा है, ठीक है ना। डोनेशंस आती हैं इनके पास, डोनेशन चाहे जनरल डोनेशन हो या स्पेसिफिक डोनेशन हो, मैं आगे चल के समझाऊंगा कि दोनों में डिफरेंस क्या है। Admission fees, grant, sale of newspaper, sale of old use sports material, interest on investment, dividend, rent receipt, miscellaneous receipt, life membership fees, सारी जितना भी पैसा आ रहा है इनके पास वो सारी रिसीप्ट में, और जितना भी जा रहा है salary, rent, postage expenses, honorarium, audit fees, municipal tax, ये सारी चीजें पेमेंट में आती हैं। और इनको और डीपली पढ़ने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ अटैच किया हुआ है, वहां आपको क्लियर हो जाएगा। तो रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में आपको कोई खास दिक्कत नहीं आने वाली, क्योंकि बस आपको देखना है कि पैसा आया है या पैसा गया है। पैसा आया है तो रिसिप्ट साइड में, पैसा गया है तो पेमेंट साइड में। मैटर ही नहीं करता कि वो किस ईयर का है, बस पैसे आने से मतलब है। जैसे आपको अगर मान लो आसमान से पैसे उड़ते हुए आ रहे हैं तो आपको मतलब ही नहीं है पांच रुपए है, दस रुपए है, बीस रुपए है, आपका है दूसरे का है, बस आपको उसे रिकॉर्ड करना है। रिकॉर्ड करने के बाद आप देखते हो कि डेबिट साइड ज्यादा है रिसिप्ट साइड या क्रेडिट साइड ज्यादा है। अगर क्रेडिट साइड ज्यादा है तो यहां डाल देते हैं टू बैलेंस सीडी ओवरड्राफ्ट करके, और अगर डीआर साइड ज्यादा है तो यहां डाल देते हैं by balance CD cash in hand और कैश एट बैंक जो भी है। ये तो आपका सिंपल सा रिसिप्ट एंड अकाउंट बन जाता है, ठीक है। तो अब इसमें बात क्या रहती है, आपसे किए जाते हैं कि भाई ये जो आपका रिसिप्ट एंड पेमेंट है उसका नेचर क्या है, ये एसेट्स अकाउंट के नेचर का होता है, कैश रिसीप्ट और कैश पेमेंट। बेसिस क्या रहता है, ये कैश बेसिस रहता है। आपको मालूम है हमारे पास अकाउंटिंग करने के दो तीन बेसिस होते हैं, कैश बेसिस होता है, एक एक्रूअल बेसिस होता है। कैश बेसिस में क्या होता है, पैसा जब आएगा, चाहे कभी भी हो, चाहे पिछले साल का हो, चाहे इस साल का हो, चाहे आने वाली साल का हो, पैसा अगर आया है तो उसे रिकॉर्ड किया जाएगा। कैपिटल एंड रेवेन्यू, ये भी मैं आपको समझाऊंगा। हमारे जो एक्सपेंसेस होते हैं वो यहाँ कैपिटल एक्सपेंसेस और रेवेन्यू एक्सपेंसेस, और जो इनकम होती है वो कैपिटल रिसीप्ट और रेवेन्यू रिसीप्ट होती है, क्योंकि इसमें तो सब आती है, चाहे वो कैपिटल रिसीप्ट हो, रेवेन्यू रिसीप्ट हो, कैपिटल एक्सपेंसेस हो या रेवेन्यू एक्सपेंसेस। अब एडजस्टमेंट इसमें कुछ भी नहीं आता। एडजस्टमेंट जैसे कि कोई आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस हो, प्रीपेड एक्सपेंसेस हो, कोई एक्रूड इनकम हो, वो सब समझाऊंगा ये चीज क्या होती है। अब इसका पर्पस क्या होता है सर? पर्पस ये होता है कि एक्चुअल में हमारे पास कितना पैसा आया कहां से और कितना पैसा गया।
तो ये पूरी रामायण जो थी वो आपकी थी रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट की, और ये एक ऐसा अकाउंट है जिसमें बच्चों को ज्यादातर दिक्कत होती ही नहीं है, क्योंकि बहुत ही रेयर चांस होता है कि इससे कुछ सवाल पूछा जाए। अब बारी आती है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट की। इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट को समझाने से पहले मैं आपको दो ऐसी चीज समझाना चाहता हूं ताकि आपको इसमें दिक्कत ही ना हो। देखो, जैसा कि मैंने बताया कि हमारी जो रिसीप्ट होती है वो दो टाइप की होती हैं। कौन-कौन सी सर? एक आपकी कैपिटल रिसीप्ट और एक आपकी होती है रेवेन्यू रिसीप्ट। तो अगर आपसे पूछा जाए कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर में क्या आता है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर में, सॉरी, रिसीप्ट एंड पेमेंट में तो दोनों आते हैं, कैपिटल रिसीप्ट भी और रेवेन्यू रिसीप्ट भी। लेकिन बात करी जाए इनकम एंड एक्सपेंडिचर की तो उसमें रिसीप्ट में सिर्फ रेवेन्यू रिसीप्ट आती है, कैपिटल रिसीप्ट नहीं आती। तो यही क्वेश्चन अराइज हो जाता है कि हमको डिफर करना पड़ेगा कि कैपिटल रिसीप्ट क्या होती है और रेवेन्यू रिसीप्ट क्या होती है। तो इनको हम वन बाय वन समझते हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो इन चीज में। तो देखो, सबसे पहले मैं आपको समझाता हूं कैपिटल एक्सपेंडिचर जो कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर में नहीं आते। तो कहां आते हैं सर? ये बैलेंस शीट में शो होते हैं। देखिए कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होते हैं, वो कोई भी खर्चा, वो कोई भी खर्चा जो आपको या तो फिक्स एसेट्स को खरीदने में हुआ हो या इस फिक्स एसेट्स की लाइफ को बढ़ाने के लिए हुआ हो या इसकी वैल्यू को बढ़ाने के लिए हुआ हो, वो सारे के सारे खर्चे आपके कैपिटल एक्सपेंडिचर का पार्ट कहलाते हैं। For example, purchase of land and building, plant and machinery, furniture, ये सारे के सारे इन पर जो खर्चा होता है ये कैपिटल एक्सपेंडिचर है। और एक और चीज, जब भी हम कभी कैपिटल एक्सपेंडिचर करते हैं, इनका जो बेनिफिट होता है वो हमें लंबे समय तक होता है, यानी कि एक साल से ज्यादा, दो साल, तीन साल। आपने कोई, अ, फर्नीचर खरीदा, क्या आप ये उम्मीद करते हो या कोई प्लांट एंड मशीनरी खरीदी, क्या यह उम्मीद करोगे कि एक साल बाद दोबारा से खरीदनी पड़ेगी? नहीं, उसका बेनिफिट आपको लंबे समय तक मिलेगा, है ना। जैसे आपने लैंड एंड बिल्डिंग खरीदी, प्लांट खरीदा, मोटर्स व्हीकल खरीदे, ये सारी की सारी एसेट्स क्या है, नंबर ऑफ ईयर्स तक यूज करी जाएँगी। इनका जो बेनिफिट है वो नंबर ऑफ ईयर्स तक करा जाएगा, है ना। भाई सेकेंड मशीन खरीदी, है ना, एक्सपेंडिचर हुआ हमारा किस पर, फिक्स एसेट्स की अर्निंग कैपेसिटी को इंप्रूव करने के लिए, फिक्स एसेट्स की जो अर्निंग कैपेसिटी थी उसको बढ़ाने के लिए। फॉर एग्जांपल आपके सिनेमा हॉल में 10 सीट थी, आपने 20 सीट कर दी, तो आपसे इससे क्या होगा, आपकी जो अर्निंग कैपेसिटी है वो बढ़ जाएगी। ये हमारा कैपिटल एक्सपेंडिचर कहलाता है और इसको हम कैपिटल एक्सपेंडिचर कहते हैं, है ना। एक्सपेंडिचर हमने बिजनेस को स्टार्ट करने में कोई खर्चा किया, है ना, ये सारे के सारे हमारे कौन से खर्चे होते हैं, ये सारे के सारे सर हमारे कैपिटल एक्सपेंडिचर होते हैं। और कैपिटल एक्सपेंडिचर को इनकम एंड एक्सपेंडिचर में शो नहीं किया जाता। क्लियर हो गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट दूसरा होता है हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। मैं एक बात और बता दूँ, जो भी हमारे कैपिटल एक्सपेंडिचर होते हैं वो जो हमारी बिजनेस की एक्टिविटी होती है डेली की, उनका पार्ट नहीं होते। वो मैं आगे कोई क्वेश्चंस लूँगा तो उसमें समझाऊँगा। अब बात करते हैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वो खर्चा होता है जिसका जो बेनिफिट है, जो आपने खर्चा किया है उसका बेनिफिट इसी करंट ईयर में ही खत्म हो जाएगा, आपको दोबारा करना पड़ेगा। वो सारे के सारे हमारे कौन से होते हैं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होते हैं। और इन रेवेन्यू एक्सपेंडिचर से आपकी अपनी कोई अर्निंग कैपेसिटी इंक्रीज नहीं होती, बस ये आपका हेल्प करते हैं कि जो आपकी एग्जिस्टिंग कैपेसिटी है, जो आपको अभी में प्रॉफिट हो रहा है, उतना होता रहे। For example manufacturing expenses, office expenses, selling expenses, repair and maintenance of fixed assets, white washing of building, goods and purchase resale करे हो आपने, डेप लगा फिक्स एसेट्स पर, रेंट दिया आपने, सैलरी दी, आपको लॉस हो गया फिक्स एसेट्स को बेचकर, आपको प्रॉफिट हो गया फिक्स एसेट्स को बेचकर, ये सारे के सारे हमारे किस नेचर के हैं सर? ये सारे के सारे हमारे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हैं। एक बार फिर से दोबारा समझेंगे, और जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होते हैं वो इनकम एंड एक्सपेंडिचर का पार्ट रहते हैं, ये इनकम एंड एक्सपेंडिचर में आते हैं। जैसे कि एक्सपेंडिचर है तो ये डेबिट साइड में आते हैं जितने भी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होते हैं। दोबारा समझेंगे सर, कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है? वो सारे एक्सपेंडिचर जिनको खर्च करने के बाद आपकी जो अर्निंग कैपेसिटी है वो बढ़ जाएगी, प्लस इनका जो बेनिफिट है वो आपको एक साल से ज्यादा होगा।
एक साल, दो साल, तीन साल से ज्यादा होगा, वो आपके कैपिटल एक्सपेंडिचर होते हैं। और इन खर्चों का आपके जो डेली बिजनेस के खर्चे होते हैं, डेली बिजनेस की एक्टिविटी होती है, उनसे कोई लेना देना नहीं होता। और वहीं बात करूं मैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वो एक्सपेंडिचर होते हैं जिन खर्चों का बेनिफिट आपको एक साल के अंदर ही खत्म हो जाएगा और इन खर्चों को करने से आपकी कोई अर्निंग कैपेसिटी नहीं बढ़ेगी। बस जो अभी में पैसा आ रहा है, जो अभी प्रॉफिट हो रहा है, उसको मेंटेन करने के लिए, उसको बनाए रखने के लिए होता है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो इसलिए जो कैपिटल एक्सपेंडिचर होता है वो नॉन रिकरिंग नेचर का होता है, यानी कि हाल फिलहाल नहीं आएगा दोबारा। लेकिन जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है वो रिकरिंग नेचर का होता है। तो capital expenditure income and expenditure में नहीं आता और revenue expenditure income and expenditure में डेबिट साइड में जाता है। ठीक, अब बात आती है हमारी कैपिटल रिसीप्ट्स की और रेवेन्यू रिसीप्ट की। जिस तरीके से कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं जाता उसी तरीके रिसीप्ट को देखते हैं। देखो बेटा, कैपिटल रिसीप्ट क्या होता है सर? पहली बात, capital receipt income and expenditure में नहीं जाएगा। उसके बाद ये कैपिटल रिसीप्ट सर है क्या? कैपिटल रिसीप्ट आपकी वो सारी रिसीप्ट होती हैं जो कि नॉन रिकरिंग नेचर की हैं। नॉन रिकरिंग नेचर की यानी कि एक बार अगर आपको मिल गया तो हाल फिलहाल नहीं मिल रहा। इन रिसीप्ट से आपकी लायबिलिटी इंक्रीज होती है और आपकी एसेट्स की वैल्यू डिक्रीज होती है। इन रिसीप्ट से आपका जो बिजनेस का प्रॉफिट है या लॉस है उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। ठीक है सर, कौन कौन सी, जैसे कि आप किसी ने आपको लाइफ मेंबरशिप फीस दी, जो भी आपकी कैपिटल रिसीप्ट होती है वो रेवेन्यू रिसीप्ट नहीं होगी। प्लस जिन जो भी डोनर है, जिस भी डोनर का मतलब जिसने आपको वो दी है रिसीप्ट, उसने स्पेसिफाइड करके दिया है कि मैं इस काम के लिए पैसा दे रहा हूं, कोई स्पेसिफिक डोनेशन दी, लाइफ मेंबरशिप फीस दी, बिल्डिंग के लिए फंड दिया, receive from sale of fix assets, ये सारी मेरी क्या है, कैपिटल रिसीप्ट कहलाती हैं। वहीं बात करी जाए रेवेन्यू रिसीप्ट की, revenue receipt income and expenditure में शो होता है। रेवेन्यू रिसीप्ट क्या होता है? पहली बात, ये हमारे रिकरिंग नेचर का होता है, बार बार मिलेगा आपको। प्लस ये जो हमारा बिजनेस की कोर एक्टिविटीज होती हैं, कोर एक्टिविटीज का मतलब इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज, उन एक्टिविटीज से जनरेट होता है। फॉर एग्जाम्पल, आपका स्कूल है, स्कूल के लिए कोर एक्टिविटीज क्या है? स्कूल के लिए कोर एक्टिविटी है पढ़ाना, एजुकेशन देना, टीचर रखना। अब यहां से जो इनके पास फीस आएगी, जो इनके पास आई, जो इनके पास फीस आई, जो मंथली वाली जो फीस आती है इनके पास, एनुअल जो फीस आती है इनके पास, और जो इनका खर्चा रहता है स्कूल का, ये सारी क्या है इनके रिकरिंग नेचर का, इनके लिए रेवेन्यू रिसीप्ट है। तो जो भी हम ऑर्गेनाइजेशन खोली है उसकी जो कोर एक्टिविटीज हैं उन एक्टिविटीज से जो इनकम जनरेट हो रही है, एंट्रेंस फीस है, सब्सक्रिप्शन है, डोनेशन है, लेकिन जनरल है, मींस डोनेशन किस चीज के लिए स्पेसिफाइड नहीं है, रेंट है, सेल ऑफ ओल्ड न्यूज़पेपर है, ये सारी की सारी रेवेन्यू रिसीप्ट होती हैं। तो I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा कि कैपिटल रिसीप्ट क्या होती है, रेवेन्यू रिसीप्ट क्या होती है, कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है। तो मैं एक बार पहले आपको इनकम एंड एक्सपेंडिचर का फॉर्मेट बताता हूं, फिर वन बाय वन मैं आपको पूरी बात समझाऊंगा कि कैसे किसका कहां ट्रीटमेंट होता है। देखो, जैसा कि आपको बताया है मैंने, पापा वाला फॉर्मेट मैं यूज करता हूं। पापा मींस पर्टिकुलर अमाउंट, पर्टिकुलर अमाउंट, ये आपका पर्टिकुलर, ये आपका अमाउंट, ये आपका पर्टिकुलर, ये आपका अमाउंट। लेकिन यहाँ पे आप इस पर्टिकुलर को लिखेंगे एक्सपेंडिचर, पर्टिकुलर नहीं लिखेंगे, और इसे लिखेंगे इनकम। ठीक, ये आपका डेबिट साइड, ये आपका क्रेडिट साइड। ठीक जैसे कि हम क्लास 11 में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को बनाते थे, उसी तरीके से हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट को बनाएंगे। ठीक है ना। तो सबसे पहले मैं आपसे बात करूंगा डेबिट साइड की। डेबिट साइड में आपके क्या आएंगे सर? डेबिट साइड में हमारे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर आएंगे, है ना, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर आएंगे, कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं आएंगे। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कौन कौन से हो सकते हैं सर? रेवेन्यू एक्सपेंडिचर आपका डेबिट साइड की बात करूंगा मैं अभी सब, ठीक, सब चीज बताऊंगा कौन सी चीज कहां जाएगी। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जैसे सैलरी, सैलरी तो खैर आपको मालूम होगा, जो हमारे एम्प्लॉयज होते हैं या जो भी हमारे ऑर्गेनाइजेशन में वर्क कर रहे हैं एम्प्लॉय, उनको हम देते हैं सैलरी। अब यहाँ पे एक मुद्दा ये आता है कि जो आपका इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट होता है वो अकाउंटिंग पीरियड के हिसाब से काम करता है, यानी कि जिस साल का बना रहे हो उस साल से ही रिलेटेड चीजें यहां पर आएंगी। फॉर एग्जाम्पल आपसे क्वेश्चन में कहा गया prepare income and expenditure as on thirty first March two thousand seventeen, तो इसका अकाउंटिंग ईयर कब स्टार्ट हुआ होगा? 1 अप्रैल 2016 से 31 मार्च 2017 तक। तो इसमें 2016 से लेकर 31 मार्च 2017 तक की ही चीजें आएंगी, उसके पहले की यानी कि इससे पहले की और इसके बाद की नहीं आएंगी। तो जैसा कि मैं आपको सैलरी समझा रहा था, कभी-कभी क्या होता है आपको सैलरी दे रखी है, सैलरी कहाँ आएगी? डेबिट साइड में आएगी इनकम एंड एक्सपेंडिचर के, और सैलरी के साथ साथ एडजस्टमेंट में बोलता है आउटस्टैंडिंग। तो आपको एक बात ध्यान रखनी है, अगर आउटस्टैंडिंग एट द बिगनिंग है या आपके अकाउंटिंग ईयर के शुरुआत में ही आउटस्टैंडिंग दे रखा है, मुझे ये बताओ साल आपकी शुरू हो रही है 1 अप्रैल 2016 को और इसी डेट को आउटस्टैंडिंग बैलेंस ऑफ सैलरी दे रखा है, तो क्या ये इसी साल का है? नहीं सर, ये पिछली साल का ही तो होगा। भाई साल के पहले ही दिन आउटस्टैंडिंग कहां से आ गया? ये पिछले साल का ही तो होगा। तो हम जो आपकी सैलरी होगी उस सैलरी में से ये आउटस्टैंडिंग एट द बिगनिंग को लेस कर देते हैं। और वही अगर आपसे क्वेश्चन में कह रहा है कि आउटस्टैंडिंग एट द एंड, यानी कि साल के लास्ट में आउटस्टैंडिंग है, बकाया है, तो वो इसी साल का ही तो है, आउटस्टैंडिंग एट द एंड, और जो अमाउंट आता है उसको हम बाहर शो कर देते हैं। ऐसे ही कभी-कभी क्या होता है, प्रीपेड हो जाता है। प्रीपेड का मतलब पैसा पहले से ही दे दिया, पिछली साल का पैसा इसी साल में दे दिया, तो वो हमें निकालना पड़ता है। प्रीपेड मोस्टली इंश्योरेंस के केस में आपको दे रखा होगा, प्रीपेड मोस्टली आपको रेंट के केस में दे रखा होगा। तो हम इन केस में क्या करते हैं, इंश्योरेंस हमेशा 12 मंथ के हिसाब से निकालते हैं और रेंट हमेशा उतने मंथ काउंट किए जाएंगे कि कितने मंथ का रेंट दे दिया। फॉर एग्जाम्पल आपसे क्वेश्चन में कह रहा है इंश्योरेंस पेड किया है 1600 रुपए और ये पेड कर दिया हमने 30 जून तक का, तो देखो 1 अप्रैल से लेकर 31 मार्च तक का तो हो ही गया, और कितने मंथ एक्स्ट्रा, अप्रैल मई जून, 3 महीने एक्स्ट्रा है। तो हम यहां क्या करेंगे, 1600 इंटू तीन अपॉन ट्वेल्व करेंगे, यानी कि थ्री अपॉन फोर कर देंगे, तो 400 रुपए जो उसमें एक्स्ट्रा है वो क्या है, प्रीपेड है। तो 1600 माइनस 400, क्योंकि प्रीपेड आने वाले टाइम पर कर दिया, उससे हमें मतलब नहीं है, तो माइनस करके हम बाहर लिखेंगे। और पहली बात सर, इंश्योरेंस प्रीमियम कहाँ जाएगा? इंश्योरेंस प्रीमियम आपने देखा होगा मंथली वाइज होता है, क्वार्टरली होता है, 6 मंथ वाइज होता है, ईयरली होता है। तो ये एक रिकरिंग नेचर का है, ये एक रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। तो इंश्योरेंस हमारा कहाँ आता है, debit side of income and expenditure account. Rent वाले केस में बहुत बार ऐसा होता है कि भाई आपसे क्वेश्चन में कह रहा है कि rent rent is to paid for 11 months या 14 मंथ्स या 15 मंथ, उस केस में आप क्या करेंगे, आप पर मंथ का रेंट निकाल लेंगे। फॉर एग्जाम्पल आपसे कह रहा है 1,70,000 रुपए दिए हैं फॉर 11 मंथ, तो हम यहाँ क्या करेंगे, पहले पर मंथ निकाल लेंगे और जो आएगा उसका ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर देंगे भाई। और वन मंथ अभी क्या है, आउटस्टैंडिंग है। सर रेंट कहाँ जाता है, रेंट भी हमारे इनकम एंड एक्सपेंडिचर के डेबिट साइड में आता है, ठीक है ना। देन उसके बाद क्या होता है, देन उसके बाद आपका ऑडिट फीस। ऑडिट फीस क्या होती है भाई, जैसा कि अभी हम बना रहे हैं receipt and payment account, income and expenditure account और बैलेंस शीट, ये तो हम लोगों ने बनाई है, हमें इसको वेरीफाई करवाना पड़ता है सीए से, या फिर हमारे जो अकाउंटेंट वगैरह होते हैं वो वेरीफाई करते हैं कि भाई हमने जो बनाया है वो सही है या नहीं। उसे वेरीफाई करने के लिए हमें उन्हें फीस देनी पड़ती है, जिसको हम ऑडिट फीस कहते हैं। ऑडिट फीस हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, डेबिट साइड में आता है। फिर आती है आपकी प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी। भाई आपने प्रिंटिंग का सामान मंगवाया है, आपने स्टेशनरी का सामान मंगवाया है या खरीदा है, तो ये भी हमारे क्या है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। देन आता है हमारा एक और होनोरेरियम। होनोरेरियम का मतलब क्या होता है पहले हम ये समझ लेते हैं। अब होनोरेरियम में क्या होता है, ये हम वो एक्सपेंसेस होते हैं, किसी ने हमारे लिए कोई काम किया, वो हमारी एनजीओ का ना ही कोई मेंबर था, ना ही कोई ऑर्गेनाइजेशन में काम करता था, बट उसने हमारे लिए कुछ सर्विस दी और उसने कहा भी नहीं पेमेंट का, लेकिन अगर हम चाहें तो उसकी सर्विस के लिए उसे धन्यवाद कहने के रूप में वो खर्चे दे सकते हैं, उसे हम कहते हैं होनोरेरियम। फॉर एग्जाम्पल मान लो आपकी एनजीओ में या आपके एनपीओ में आपने एक कॉन्फ्रेंस करवाई हुई है, तो आपने किसी बड़े नेता को या किसी बड़े इंसान को बुलाया है वहां पे मीटिंग देने, स्पीच देने के लिए, वो आया, उसने स्पीच दिया, वो जा रहा है, तो अगर आपको उससे थैंक यू बोलना है तो हो सकता है कि आप उसके जो ट्रेवल एक्सपेंसेस हैं वो पेड कर दे, उसने बोला तो नहीं, तो उसको हम कहते हैं होनोरेरियम। किसी ने हमारे लिए कुछ करा, एज अ थैंक यू बोलने के लिए हम उसके लिए होनोरेरियम पेड कर रहे हैं, ये हमारा डेबिट साइड में आता है, डेबिट साइड ऑफ कहां, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट, तो वो होती है हमारे होनोरेरियम। देन उसके बाद आपके टेलीफोन एक्सपेंसेस भी, आप लोग टेलीफोन एक्सपेंस तो मालूम होगा भाई, रिचार्ज वगैरह, टेलीफोन का बिल वगैरह, ये सारे हमारे टेलीफोन एक्सपेंसेस होते हैं, इनकम एंड एक्सपेंडिचर के डेबिट साइड में आते हैं। उसके बाद कोई रिपेयर्स किया, देन आपका डेप्रीशिएशन, डेप्रीशिएशन आपकी फिक्स एसेट्स पर लगता है और वो डिपेंड है, हमेशा डेप्रीशिएशन कब लगता है, डेप्रीशिएशन उस मशीन की वैल्यू पे लगता है जो उसकी वैल्यू कब थी, एक अप्रैल से लेकर इकतीस मार्च तक। अगर इसके बीच में कोई और एसेट खरीदी है तो उस पर भी डेप लगेगा, लेकिन कोई एसेट इकतीस मार्च को खरीदी है उस पर नहीं लगेगा। आपने क्वेश्चन में कोई एसेट्स को सेल किया है, उसको सेल करने पे आपको लॉस हुआ है तो लॉस आपके डेबिट साइड का हिस्सा है, loss on sale of fix assets. Sir हमको कैसे मालूम पड़ेगा लॉस हुआ है? जो एसेट्स आपने बेची है उसकी बुक वैल्यू यानी कीमत आपको गिवन होगी।
ठीक है ना। और sports material used, sports material use का मतलब क्या होता है ये अभी हम सब आगे समझेंगे, जब हम कंज्यूमेबल गुड्स की बात करेंगे तब इनको भी हम समझेंगे, स्पोर्ट्स मटेरियल यूज्ड। ठीक, तो ये सारी मैंने बात करी कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर के डेबिट साइड में क्या आता है। अब बात करते हैं कि इनकम एंड एक्सपेंडिचर की जो इनकम साइड होती है यानी सीआर साइड होती है उसमें क्या-क्या आता है। सीआर साइड में हमारा सब्सक्रिप्शंस आते हैं। सब्सक्रिप्शन ही हमारा एक तो मेन जरिया होता है पैसे आने का। सब्सक्रिप्शन के ऊपर एक बहुत बड़ा चर्चा है, विषय है, क्या है वो अभी भी समझेंगे और आगे भी दोबारा समझेंगे कि सब्सक्रिप्शन में आपको जिस ईयर का आप सब वो बना रहे हो इनकम एंड एक्सपेंडिचर, उस ईयर का अमाउंट लेना है पहली बात तो, और काफी सारी एडजस्टमेंट दे रखी होती है, उन एडजस्टमेंट को कैसे ट्रीट करना है। एक एडजस्टमेंट तो आपको समझ में आ गया क्या सर, कि अगर आउटस्टैंडिंग एट द एंड है, साल के एंड में कुछ बैलेंस आउटस्टैंडिंग है तो उसे ऐड करना है, साल के शुरू में कोई आउटस्टैंडिंग है तो उसे लेस करना है। ये तो आपने समझ लिया। अब सब्सक्रिप्शन में क्या होता है कि कुछ पैसा एडवांस में मिल जाता है, जैसे आपसे कह रहा है subscription received in advance at the beginning. मुझे बताओ कि साल के शुरुआत में ही आपको सब्सक्रिप्शन रिसीव हो गया। दो, आपने टेंथ क्लास पास करी और जैसे ही टेंथ क्लास पास करी आपने कुछ फीस एडवांस में पेड कर दी, तो वो टेंथ क्लास के लिए पेड करी या इलेवेंथ क्लास के लिए पेड करी? सर हमने इलेवेंथ क्लास के लिए पेड करी। यानी कि अगर आपने कोई सब्सक्रिप्शन एक अप्रैल 2016 को पेड किया है तो वो किस टाइम के लिए है सर? एक अप्रैल से लेकर 31 मार्च 2017 तक, यानी इसी साल का है। तो subscription received in advance in the beginning को तो हम ऐड करते हैं, और यही अगर आपसे कह रहा हो कि subscription received in advance at the end, साल के एंड में मिला यानी कि अगली साल के लिए मिला, यानी कि हम उसे क्या करेंगे सर? लेस करेंगे। ये तो एक छोटा सा टॉपिक है, अभी और समझेंगे सब्सक्रिप्शन के बारे में आगे जैसे जैसे आता जाएगा। और क्या आता है इनकम एंड एक्सपेंडिचर के सीआर में सर? एंट्रेंस फीस या फिर मान लो एडमिशन फीस। ये क्या होता है भाई, मान लो आपका एक स्टेडियम है, वहां पर मैचेस करवाते हैं हम लोग, तो मैचेस करवाते हैं तो मान लो एक पंद्रह को मैच है, एक बीस को मैच है, एक पच्चीस को मैच है और एक तीस को मैच है, ओडीआई मैचेस हैं। तो मुझे बताओ अगर किसी पर्सन ने पंद्रह तारीख को मैच देखने आना है तो वो तब देगा दोबारा एंट्रेंस फीस, तो क्या वो बीस को नहीं देगा? बीस को भी देगा, पच्चीस को भी देगा, तीस को भी देगा। यानी कि ये क्या है सर, ये रेवेन्यू रिसीप्ट है। तो ये हमारा कहां जाता है, CR side of income and expenditure account. उसके बाद आपका क्या है, आपको ये देखना होता है कि क्या क्वेश्चन में कुछ रेवेन्यू रिसीप्ट या रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ऐसा तो नहीं जिसको जो हमारी एनजीओ फर्म है या एनपीओ है वो कैपिटल रिसीप्ट या कैपिटल एक्सपेंडिचर ट्रीट कर रही हो, अगर ऐसा है तो जितने परसेंट को वो कैपिटल ट्रीट कर रही है, कैपिटल एक्सपेंडिचर ट्रीट कर रही है, उतने परसेंट को हम बैलेंस शीट में शो करते हैं। देन हमारा आता है जनरल डोनेशन। देखो डोनेशन दो टाइप की होती है, एक डोनेशन होती है आपकी स्पेसिफिक और एक होती है जनरल। एक होती है स्पेसिफिक और एक होती है जनरल। दोनों में फर्क क्या रहता है? स्पेसिफिक डोनेशन वो डोनेशन होती है जिन डोनेशन के नाम में आपको मालूम रहता है कि ये डोनेशन किस पर्पस से मिली है। For example building fund, tournament fund, prize fund, ये सारी की सारी क्या है? ये सारी की सारी स्पेसिफिक डोनेशन है और ये आपकी जो स्पेसिफिक डोनेशन है वो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में नहीं जाती, इनका लायबिलिटीज में अलग से ट्रीटमेंट होता है। लेकिन जो जनरल डोनेशन है, सिर्फ डोनेशन दे रखा है, कोई भी पर्पस स्पेसिफाइड नहीं है, तो उसको हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर के क्रेडिट साइड में शो कर सकते हैं। ऐसे ही आता है हमारा legacy. Legacy legacy basically depend करता है कि फर्म इसे क्या ट्रीट कर रही है। लीगेसी का मतलब क्या होता है? लीगेसी में क्या होता है कि मान लो ए, बी और सी, ये तीन लोग हैं आपके एनजीओ में, एनपीओ में या बाहर, और डी, डी की कुछ प्रॉपर्टी थी या डी का कुछ पैसा था, तो डी या डी की कोई भी ऐसी चीज थी जो डी ने कहा कि मेरे मरने के बाद ये सी को दे देना। तो जो सी के लिए ये क्या है? सी के लिए एक तरीके से लीगेसी है, यानी कि किसी पर्सन के मर जाने के बाद उसके द्वारा कोई एक डील बनाई गई थी, विल बनाई गई थी कि भाई मेरी ये चीज इस पर्सन को मिल जाए, वो चीज उस पर्सन के लिए क्या है? लीगेसी कहलाती है। तो अब अगर यहां पर जनरल लीगेसी है या जनरल डोनेशन है तो, तो यहां ट्रीट करेंगे या वरना नहीं करेंगे। उसके बाद आता है sale of old newspaper, CR में आएगा। रेंट रिसीट हुआ है, सीआर में आएगा। फिक्स एसेट्स को सेल करने के बाद आपको प्रॉफिट हुआ है तो सीआर में आएगा। देन हम क्या करते हैं, हम देखते हैं कि हमारा इनकम एंड एक्सपेंडिचर का डेबिट साइड ज्यादा है या क्रेडिट साइड ज्यादा है। अगर क्रेडिट साइड ज्यादा है तो डेबिट साइड में उसको बैलेंस करके लिखते हैं सरप्लस, और इस सरप्लस को हम जो क्लोजिंग बैलेंस शीट बनाते हैं, अभी हम समझेंगे ओपनिंग बैलेंस शीट और क्लोजिंग बैलेंस शीट दोनों, जो हम बैलेंस शीट बनाते हैं क्लोजिंग बैलेंस शीट यानी कि साल के एंड वाली इकतीस मार्च वाली, उसमें लायबिलिटी साइड में एक ऑप्शन बनाते हैं कैपिटल फंड के नाम से, वहां इस सरप्लस को अंदर जोड़ देते हैं।
और अगर सर डेबिट साइड ज्यादा है क्रेडिट साइड कम है तो यहां आएगा बाय डेफिशिएट यानी कमी, और इस डेफिशिएट का भी सेम ट्रीटमेंट बैलेंस शीट में, लेकिन ये हमारी क्या होंगी, इनको हम करते हैं माइनस। तो अभी हमने चर्चा करी आपसे इनकम एंड एक्सपेंडिचर के बारे में। अब बारी बारी से मैं आपको और डिटेल में थोड़ा ले जाता हूं, है ना, क्योंकि बैलेंस शीट भी समझना है, लेकिन अभी पहले और इनकम एंड एक्सपेंडिचर को थोड़ा सा खोल लेते हैं। अब नेक्स्ट टर्म आता है बेटा हमारा balance sheet. Receipt and payment थोड़ा सा देखा हमने, इनकम एंड एक्सपेंडिचर को थोड़ा सा देखा, अब हम देखेंगे बैलेंस शीट। बैलेंस शीट इसकी सेम उसी तरीके से बनती है जैसे नॉर्मली बिजनेस की बैलेंस शीट बनती है। और इस बैलेंस शीट में क्या-क्या होता है, इस बैलेंस शीट में अगर हमारा इनकम एंड एक्सपेंडिचर में सरप्लस आता है या डेफिशिएंट आता है तो वो हम कैपिटल फंड में शो करते हैं। कैपिटल फंड को हम लोग जनरल फंड भी कह सकते हैं और कॉर्पस फंड भी कह सकते हैं। बट अगर क्वेश्चन में आपको ये चीज दे नहीं रखी, क्वेश्चन में आपको कैपिटल फंड नहीं दे रखा, जनरल फंड नहीं दे रखा, कॉर्पस फंड नहीं दे रखा, उस केस में हम दो बैलेंस शीट बनाते हैं। एक बैलेंस शीट होती है हमारी ओपनिंग बैलेंस शीट और एक बैलेंस शीट होती है हमारी closing balance sheet. Opening balance sheet जो हम बनाते हैं उसमें हम कैपिटल फंड का अमाउंट पता करते हैं। कैसे, देखिए फॉर्मूला होता है एक तरीके से कैपिटल फंड का, जितनी भी एक तारीख को यानी कि फर्स्ट अप्रैल को जो भी आपका साल शुरू हो रहा है काउंटिंग पीरियड का, फर्स्ट अप्रैल को जितनी भी एसेट्स की वैल्यू दे रखी है उनको जोड़ो और फर्स्ट अप्रैल को ही जितनी भी लायबिलिटीज में चीजें दे रखी है उससे माइनस करो और जो बीच का डिफरेंस है वो आपका कैपिटल फंड कहलाता है और इसको भी हम लायबिलिटी साइड में शो करते हैं। फॉर एग्जाम्पल क्वेश्चन की शुरुआत में आपको लैंड एंड, देखो मैं आपको बताऊं क्या क्या चीजें, जो आप रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट होता है उसमें ही आपको एक बैलेंस दे रखा होता है, वही बैलेंस आपको दे रखा होता है कहां, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। यानी कि ये जो टू साइड में आपको बैलेंस दे रखा होगा वो बेसिकली बैलेंस किसका होता है, एक तारीख का ही तो होता है। तो ये कहां जाएगा, ये ओपनिंग बैलेंस शीट की एसेट साइड में जाएगा। और कोई अगर आपको एसेट्स दे रखी है, लैंड एंड बिल्डिंग दे रखी है एक तारीख को, फर्नीचर दे रखा है, कैश इन हैंड दे रखा है, ये सारी तो क्या होती है, ये सारी तो एसेट्स होती हैं। अब अगर आपको कोई एडवांस या फिर कोई आउटस्टैंडिंग दे रखा था खर्चा, कोई खर्चा आउटस्टैंडिंग है साल की शुरुआत में ही, आउटस्टैंडिंग सैलरी, आउटस्टैंडिंग रेंट, तो उस आउटस्टैंडिंग को हम लायबिलिटी में शो करेंगे ओपनिंग बैलेंस शीट में। ठीक, मैं अभी ओपनिंग बैलेंस शीट की ही बात कर रहा हूं, ठीक है ना। आपसे कह रहा है सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल, तो उसको हम क्या करेंगे, उसको हम एसेट साइड में शो करेंगे। क्यों? होना है, हुआ नहीं है। अब बारी बारी से समझते हैं कैसे कैसे ट्रीट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगा फिक्स एसेट्स की। जब हम बैलेंस शीट बना रहे होंगे तो हमारे माइंड में किस किस चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा। सबसे पहली बात फिक्स एसेट्स। फिक्स एसेट्स को हम क्या करते हैं, हम पहले ये देखते हैं कि कहीं हमने कोई फिक्स एसेट्स, यही जिसका हम बना रहे हैं, परचेज तो नहीं करी या उसमें से कुछ सेल तो नहीं करा। अगर परचेस करीते हैं तो उसमें हम जोड़ देते हैं, सेल करा होता है तो हम उसमें से क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं। और अगर इसी फिक्स एसेट पर कोई डेप्रीशिएशन लगा हुआ है तो उस डेप्रीशिएशन को भी माइनस ही करते हैं। लेकिन ये सारी चीज क्लोजिंग बैलेंस शीट में होती है। इतना करने के बाद हम डालते हैं क्या, फिक्स एसेट्स की वैल्यू। ठीक, फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं फर्नीचर की बात करूं, फर्नीचर का ओपनिंग बैलेंस था एक लाख रुपए। ठीक, अब मान लो फर्नीचर की बुक वैल्यू थी बीस हजार, जिसको पच्चीस हजार में बेच दिया। ठीक, उसके बाद आपसे क्वेश्चन में कह रहा है कि फर्नीचर को सोल्ड कर दिया पंद्रह हजार का, जिसमें पांच हजार का घाटा हुआ, तो कैसे ट्रीटमेंट करेंगे? देखो बेटा, ये आपकी एक लाख बीस हजार की बेच दी, घाटे फायदे से कोई मतलब नहीं है, वो हमारा इनकम एंड एक्सपेंडिचर में जाएगा। एक लाख में से बीस हजार ये माइनस कर दिए, कितने बचे अस्सी हजार, और पंद्रह हजार की और बेच दी, घाटे फायदे से मतलब नहीं है, कितना बचेगा सिक्सटी फाइव थाउजेंड। ये सिक्सटी फाइव थाउजेंड कहाँ जाएगा, एसेट साइड में जाएगा, बैलेंस शीट में। वही बात करें लोन की, अगर हमने किसी से लोन लिया है तो रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट में तो ये रिसीप्ट में जाएगा, और अगर हमने इसी लोन का कुछ पेमेंट किया है, रीपेमेंट किया है, तो ये पेमेंट साइड में जाएगा। और क्योंकि लोन हमारे लिए क्या है, लोन हमारे एक लायबिलिटी है, तो इस लायबिलिटी में क्या होगा, जो हमने लोन लिया है और अगर उसका कुछ पेमेंट कर चुके हैं तो वो माइनस करके ट्रीट होगा। उसके बाद तीसरा होता है, आपने देखा होगा लोन एंड एडवांसेस। अगर हमने किसी को एडवांस दिया है तो उस पर हमने अपनी क्या चढ़ा दी, लायबिलिटी चढ़ा दी, एसेट्स बन गई एक तरीके से हमारी। तो ये हमारा क्या होगा, जो हमने एडवांस दिया है लोन एडवांसेस, वो रिसीप्ट एंड पेमेंट में तो पेमेंट साइड में आएगा, और इसी में से कुछ पैसा आ गया रिकवरी ऑफ लोन तो रिसीप्ट साइड में आएगा। और ये अमाउंट कहां शो होगा, जितना हमने एडवांस एंड लोन दिया था, जितना हमारे पास लोन का अमाउंट रिकवर हो गया, माइनस करने के बाद बैलेंस शीट में कहां जाएगा सर, ये एसेट साइड का हिस्सा बन जाएगा। फिर वही बात करें हम इन्वेस्टमेंट की, हम जब भी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो रिसीप्ट एंड पेमेंट में पेमेंट साइड में जाता है। इन्वेस्टमेंट से कुछ मिलता है तो रिसीप्ट साइड में आता है, कोई इंटरेस्ट मिलती है तो रिसीप्ट साइड में आती है, तो उसको ट्रीट करने के बाद ही हम इन्वेस्टमेंट की वैल्यू डालते हैं। सेल कर दिया, कोई इंटरेस्ट मिली, ठीक है ना। उसके बाद कुछ एक्सपेंसेस जो एडजस्ट किए जाते हैं, ध्यान से समझना, adjustment related to expenses and income, ये बहुत जरूरी है, बच्चे इसमें बहुत कंफ्यूज होते हैं। देखो एडजस्टमेंट किसकी, एक्सपेंसेस की और इनकम की। इनकम एंड एक्सपेंडिचर में शो करने से पहले, भाई इनकम एंड एक्सपेंडिचर में शो करने से पहले इन्हें बैलेंस शीट में भी हमें शो करना पड़ता है। For example outstanding expenses, outstanding expenses का मतलब है कोई भी आपको खर्चा दे रखा है और उस पर आउटस्टैंडिंग दे रखा है। Outstanding in the beginning salary थी, रेंट थी आउटस्टैंडिंग, या और भी कोई खर्चा आउटस्टैंडिंग था, अगर साल के शुरुआत में है और आप बना रहे हो ओपनिंग बैलेंस शीट, तो वो कहाँ जाएगा, लायबिलिटी साइड में जाएगा, क्योंकि ये लायबिलिटी का हिस्सा है। और क्लोजिंग बैलेंस शीट में भी लायबिलिटी में जाएगा, लेकिन क्लोजिंग का। अगर आप सिर्फ बैलेंस शीट बना रहे हो तो बैलेंस हो जाएगा, ठीक। Second, prepaid expenses, prepaid expenses हम ट्रीट करते हैं एक तरीके से हमारी एसेट्स को, तो ये कहाँ जाती है हमारी सर, ये एसेट साइड में जाती है, डिपेंड कि हम ओपनिंग बना रहे हैं या क्लोजिंग बना रहे हैं। उसके बाद अनअर्न्ड इनकम, जिसको हम एक्रूड इनकम का हिस्सा मानते थे, अनअर्न्ड इनकम या फिर इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, जो हमारी एक्रूड इनकम होती है वो होती है अर्न इनकम, यह है अनअर्न इनकम, यानी कि अभी किसी ने हमारे ऊपर लायबिलिटी बनाई रखी है, इनकम रिसीव्ड इन एडवांस। तो किसी भी चीज का अगर हमारे पास एडवांस आ जाएगा वो हमारे लिए क्या है, एक तरीके से लायबिलिटी है। कहाँ शो करी जाएगी सर, लायबिलिटी में शो करी जाएगी। हमको किसी ने सब्सक्रिप्शन का एडवांस में पेमेंट कर रखा है, वो कहाँ आएगा, लायबिलिटी में आएगी। और एक्रूड इनकम कहाँ जाएगी सर, एक्रूड इनकम जाएगी हमारी, एक्रूड इनकम कहाँ जाएगी, एक्रूड इनकम हमारी एसेट साइड में जाएगी, ठीक। उसके बाद क्या क्या चीज़ें आती हैं, उसके बाद आती है एक हमारी लायबिलिटीज़। लायबिलिटीज़ तो आपको मालूम होगा लायबिलिटीज़ कहाँ जाती है, लायबिलिटीज़ में कैसे कैसे चीज़ें आती हैं। कैश एंड बैंक बैलेंस आपको मालूम होगा। सरप्लस और डेफिशिएंट, अगर सरप्लस हुआ है तो कैपिटल फंड में जुड़ जाता है और डेफिशिएंट हुआ है तो माइनस हो जाता है। तो अभी हम डिटेल में एक बार और समझ लेते हैं। देखो, पहले मैं बोलता जा रहा हूँ debit side, sorry liability side का। लायबिलिटी में कैपिटल फंड या जनरल फंड या कॉर्पस फंड दिया हुआ है तो ठीक है, नहीं दिया तो हम ओपनिंग बैलेंस शीट से निकालेंगे। उसके बाद हमें सरप्लस हुआ तो ऐड करेंगे कैपिटल फंड में, नहीं हुआ तो लेस करेंगे। क्वेश्चन में कोई स्पेसिफिक डोनेशन दे रखा है, स्पेसिफिक फंड दे रखा है तो उसके नाम से अमाउंट बनाएंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे आपको दे रखा है कोई स्पोर्ट्स फंड या प्राइस फंड, तो इसको भी मैं अभी आगे समझाऊंगा कि इसकी एक अलग से अकाउंटिंग होती है, वो समझाऊंगा कैसे कैसे होता है, ठीक है ना। वो सारी चीज़ आएगी, सारी करंट लायबिलिटी। अगर हम क्लोजिंग बैलेंस शीट बना रहे हैं तो क्लोजिंग बैलेंस, और ओपनिंग बैलेंस शीट बना रहे हैं तो opening balance, subscription receipt advance, electricity, rent, ये सारी चीज़। वही मैं बात करूं एसेट साइड की, तो एसेट साइड में क्या आएगा, फिक्स एसेट्स आएंगी सारी। फिक्स एसेट्स का जो ओपनिंग बैलेंस था उनको परचेस किया जोड़ दो, सेल किया माइनस कर दो, डेप्रिसिएशन घटा दो, उसके बाद वैल्यू आएगी। Current assets, subscription in arrear, accrued interest, investment, prepaid expenses, ये सारी चीज़ें एसेट साइड में आती हैं। यहाँ पर आपकी बैलेंस शीट बन जाती है। तो अब हम समझेंगे कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ें जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहली बात, fund based accounting. Fund based accounting का मतलब क्या होता है? कुछ फंड जिसका मीन क्या होता है, अमाउंट हमें पैसा मिला है, किसको मिला है, एनपीओ को मिला है, किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए। हमें टूर्नामेंट करवाना है, टूर्नामेंट के लिए फंड मिला है, बिल्डिंग बनवानी है, बिल्डिंग के लिए फंड बनवाना है, तो इसको हम क्या करते हैं, इसको हम बैलेंस शीट में शो करते हैं। डोनेशन रिसीव हुई है स्पेसिफिक पर्पस के लिए, तो इनके लिए हम एक सेपरेट फंड अकाउंट बनाते हैं जो कि लायबिलिटी में शो होता है। लेकिन आपको बस एक चीज का बहुत अच्छे से ध्यान देना है, जब हम इन अकाउंट को बनाते हैं, फॉर एग्जाम्पल आपने इन अकाउंट को बनाया, इसमें हमें बस एक चीज ध्यान रखनी है कि आप इनका अकाउंट बना रहे हो और अगर इनका अकाउंट बनाते में अमाउंट माइनस में चला गया तो उस बैलेंस को हम लोग इनकम एंड एक्सपेंडिचर के डेबिट साइड में डालते हैं। कैसे, मतलब मैं समझा नहीं सर। देखिए सबसे पहले तो हम बनाते कैसे हैं, अगर कोई आपको स्पेसिफिक चीजें दे रखी हैं तो मान लो लायबिलिटीज में ट्रीटमेंट करेंगे और स्पेसिफिक को मान लेते हैं प्राइस फंड, तो प्राइस फंड को हम डालेंगे पहले अंदर यहाँ प्राइस फंड, हमने यहाँ लिख लिया प्राइस फंड का अमाउंट। अगर क्वेश्चन में आपको प्राइस फंड इन्वेस्टमेंट दे रखा है तो वो हमारी एसेट्स है, वो भी हमारी एसेट साइड में ही जाएगी, प्राइस फंड इन्वेस्टमेंट। इस इन्वेस्टमेंट पे कोई इंटरेस्ट हुई है तो वो भी जाएगी, लेकिन आपको देखना है कि कहीं उतना इंटरेस्ट मिला है या नहीं मिला जितना मिलना था। एक्रूड तो नहीं है, एक्रूड होगा तो इंटरेस्ट एक्रूड इधर आ जाएगा। अब देखो प्राइस फंड में हम क्या करते हैं, प्राइस फंड में अगर इस फंड से रिलेटेड जितनी भी डोनेशन है वो सब इसमें जोड़ देंगे।
और इस फंड से ही रिलेटेड कोई खर्चा है, जैसे कि हमने प्राइज अवार्डेड दिए, प्राइज अवार्ड दिए, खर्चा हुआ, ठीक। इंटरेस्ट जो हमने यहां डिपॉजिट कर रखा था उसमें इंटरेस्ट मिली, जोड़ देंगे। और ये सब करने के बाद अगर हमारा आंसर प्लस में आ रहा है तो, तो कोई दिक्कत की बात नहीं, कोई दिक्कत की बात नहीं। लेकिन अगर आंसर माइनस में चला गया, फॉर एग्जाम्पल ओपनिंग बैलेंस था दस हजार, डोनेशन था पांच हजार, पंद्रह हजार, और ये भी पांच हजार था बीस हजार, और ये प्राइस अवॉर्डेड हो गया पच्चीस हजार, यानी कि कितना खर्चा एक्स्ट्रा हो गया, पांच हजार माइनस में चला गया। ये पांच हजार इनकम एंड एक्सपेंडिचर के डेबिट साइड में शो होगा। अगर आप लोगों ने अपना सीबीएसई का ये एक जो सैंपल पेपर था वो देखा हो, आपने वो देखा होगा, उनमें भी वैसा ही शो किया है, बिल्कुल सेम टू सेम। उसके बाद अगर आपने कोई फंड किसी स्पेसिफिक एसेट्स को क्रिएट करने के लिए बनाया है, जैसे कि मैं बात करूं बिल्डिंग फंड, तो ऐसे में हम क्या करते हैं, ऐसे में हम अलग से फॉर एग्जांपल जैसे आपने ये लायबिलिटी में एक तो कैपिटल फंड होता ही है, ठीक, क्वेश्चन में है आपका बिल्डिंग फंड, तो एक तो आपका कैपिटल फंड होता ही है, कुछ बैलेंस उसका होगा, और क्वेश्चन में आपको दिया होगा कि फॉर एग्जांपल कि जो आपकी बिल्डिंग है उसका ओपनिंग बैलेंस है छह लाख दस लाख रुपए, ठीक, और बिल्डिंग को बनने में छह लाख रुपए खर्च हो चुके हैं, तो यानी कि सबसे पहले हम यहां एसेट साइड में डाल दें कितने की एसेट बन चुकी है हमारी बिल्डिंग इन प्रोग्रेस, छह लाख रुपए, ठीक, और इस छह लाख को कैपिटल फंड में शो कर दिया, ऐड ट्रांसफर्ड बिल्डिंग फंड कितना, छह लाख रुपए। मतलब कि जो हमारे पास फंड आया था दस लाख रुपए का, उसमें से छह लाख रुपए तो हम डाल चुके, खर्च हो चुका। अब यहां क्या शो करेंगे, बिल्डिंग फंड सर दस लाख का था और कितना खर्च हो चुका, छह लाख खर्च हो चुका, चार लाख कहां बचा हुआ है, तो इसे हम ऐसे शो करते हैं। उसके बाद और जैसा कि मैंने बताया जनरल फंड और कैपिटल फंड होता है, है ना, वो हमारे अनरिस्ट्रिक्टेड फंड होते हैं, यानी कि वो रिस्ट्रिक्टेड नहीं है, हम अपने पर्पस के लिए उसे यूज कर सकते हैं। कैपिटल फंड और जनरल फंड बेसिकली हमारे ये है क्या सर, ये वो फंड है, वो कंट्रीब्यूशन है जो अलग अलग पार्टीज ने दिए हैं एनपीओ के एक्सपेंशन के लिए, बढ़ाने के लिए, और हो सकता है आगे चल के वो पैसा और भी दें, ठीक है ना। कुछ फंड होते हैं जो हमारे रिस्ट्रिक्टेड फंड होते हैं, जो मैंने अभी आपको बताया, मान लो गवर्नमेंट ग्रांट, गवर्नमेंट ग्रांट का मतलब है गवर्नमेंट ने किसी स्पेसिफिक पर्पस से हमें चीज दी है ना। फॉर एग्जाम्पल हमने कोई प्रोग्राम करवाना है, मान लो पोलियो इराडिकेशन प्रोग्राम, तो गवर्नमेंट ने हमें जो इसके लिए ग्रांट दिया है वो सिर्फ इसी पर्पस के लिए होगा। ये हमारा रिस्ट्रिक्टेड फंड है, कोई लोन फंड, कोई एन्युटी फंड, कोई fix asset fund, prize fund, tournament fund, endowment fund, ये सारे फंड मैंने बता चुका आपको कि इसका ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है। एसेट साइड में क्या आता है, जितने भी फंड होते हैं वो लाइबिलिटीज में, उनमें जो खर्चा हुआ उसमें से माइनस, उनसे जो इनकम हुई वो उसमें प्लस, और अगर वो खर्चा ही माइनस में चला गया तो इनकम एंड एक्सपेंडिचर के वो डेबिट साइड में शो होगा। अगर उससे कोई इन्वेस्टमेंट किया गया है तो वो एसेट साइड में डालेंगे, उससे कोई इंटरेस्ट हुई है वो भी डालेंगे एसेट साइड में। लेकिन अगर वो एक्रूड हो गई, एक्रूड का मतलब कि इनकम सर होनी तो तीस हजार रुपये थी, मान लो तीन लाख रुपए थे, तीन लाख का दस परसेंट ब्याज मिलनी थी यानी तीस हजार, लेकिन मिली कितनी, बारह हजार, यानी कितनी बकाया है, अठारह हजार बकाया है। इसको हम एसेट साइड में एक्रूड इंटरेस्ट शो करेंगे और जब हम उसका लाइबिलिटी में ट्रीटमेंट कर रहे हैं वहां उसे जोड़ देंगे। तो I hope ये फंड और डोनेशन वाला चक्कर आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। उसके बाद कुछ और स्पेशल रिसीप्ट होती हैं, जैसे कि मैंने बताया एंट्रेंस फीस। एंट्रेंस फीस आप समझ चुके होंगे, रेवेन्यू रिसीप्ट होती है, कहाँ जाता है, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में। उसके बाद आपकी life membership fees, life membership fees नाम से समझ में आ रहा है कि लाइफ मेंबरशिप आपकी कैपिटल रिसीप्ट है और कैपिटल फंड में जुड़ेगी क्योंकि ये सिर्फ एक बार ही पे करेगा मेंबर। उसके बाद कुछ स्पेशल रिसीप्ट होती हैं। स्पेशल रिसीप्ट मतलब क्या होती है, स्पेशल रिसीप्ट जैसे कि भाई एनुअल डिनर हुआ, उस पर कोई खर्चा हुआ, वो चीज़ें। डोनेशन मैं आपको बता चुका, डोनेशन हमारी दो टाइप की होती है, जनरल और स्पेसिफिक। अगर कोई डोनेशन स्पेसिफिक है तो वो लाइबिलिटीज में आएगा, और अगर कोई जनरल है तो उसको हम इनकम एंड एक्सपेंडिचर साइड में शो करेंगे, इनकम साइड में। ठीक, चलिए उसके बाद हमारा लीगेसी आता है। लीगेसी मैंने आपको बताया था, लेकिन लीगेसी भी दो टाइप का है, एक जनरल लीगेसी और एक स्पेसिफिक लीगेसी। यानी कि जिस पर्सन की डेथ होने के बाद जो पैसा आपको मिला है, अगर उसने स्पेसिफाइड किया था कि वो पैसा इस पर्पस के लिए यूज होना है तो, तो वो कहाँ जाएगा, बैलेंस शीट में जाएगा। और अगर उसने स्पेसिफाइड नहीं करा है, जनरल लीगेसी है, तो वो इनकम एंड एक्सपेंडिचर के क्रेडिट साइड जाएगा। यहाँ तक क्लियर है, कोई दिक्कत की बात नहीं। I hope सबको अच्छे से क्लियर होगा होगा। अब मैं कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी केस आपको थोड़ा सा समझाता हूँ जिससे आपको क्लियर हो। सबसे पहले मैं कुछ एक दो बेसिक क्वेश्चंस लेता हूँ सब्सक्रिप्शन के। इस क्वेश्चन को समझाने से पहले मैं आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि इस क्वेश्चन को नोट कर लें, वीडियो को पॉज करके इसे नोट कर लें अच्छे से, फिर समझें। ठीक है, तो देखो क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन में आपसे कह रहा है कि आपको जो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में जो अमाउंट शो करना है वो शो करना है 31 मार्च 2020 का।
तो पहली बात, सब्सक्रिप्शन इनकम एंड एक्सपेंडिचर में कहाँ जाता है? सीआर साइड जाता है। और 31 मार्च 2020 यानी कि 1 अप्रैल से 2019 से 31 मार्च 2020। क्वेश्चन में आपको 19-20 का सब्सक्रिप्शन दे रखा था 1 लाख, तो हमने ये लिख लिया। अब जो इन क्वेश्चन में समझने वाली बात होती है वो ये होती है कि आपको एक आउटस्टैंडिंग दे रखा है 18,000, यानी कि ऊपर आपको रिसिप्ट एंड पेमेंट मिला होगा, वहां आपको 2018 से 19 का आउटस्टैंडिंग दे रखा है कितना, 18,000। और नीचे वही क्वेश्चन में कह रहा है कि जो 31 मार्च 2020 का आउटस्टैंडिंग है वो कितना है, 30,000। और वही क्वेश्चन में आपको कह रखा है कि जो 31 मार्च 2019 का आउटस्टैंडिंग है वो है 20,000। इसका मतलब क्या हुआ कि सर 31 मार्च 2019 का आउटस्टैंडिंग था वो 20,000 था, ऊपर शो हो रहा है 18,000। ये 2,000 का आउटस्टैंडिंग कहाँ गया होगा? ये 2,000 का आउटस्टैंडिंग जो नेक्स्ट ईयर का आउटस्टैंडिंग है उसमें ऐड हो गया होगा, यानी कि इस 30,000 में से 2,000 माइनस करेंगे तो 28,000 आएगा। ये आएगा रियल आउटस्टैंडिंग कब का, साल के एंड का। तो क्योंकि ये साल के एंड का आउटस्टैंडिंग है, क्या कर देंगे, इसे ऐड कर देंगे। वही हम समझते हैं सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस। साल के शुरुआत में सब्सक्रिप्शन रिसीव हुई यानी कि इसी साल के लिए हुई तो उसको ऐड कर देंगे। तो बेसिकली ये आपका खूब अच्छे से हो गया। एक अब मैं आपको बता दूं कि सर अगर बैलेंस शीट बनाते तो क्या करते, बैलेंस शीट बनाते तो जो आपको सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस है उसको हम कहाँ शो करते, लायबिलिटी साइड में शो करते। ठीक, लायबिलिटी साइड में जाता, कितना जाता सर, 20-21 का जाता, जो कि बैलेंस शीट में दे रखा था 25,000। और वही बात करूं मैं आउटस्टैंडिंग की तो 2,000 वो था और 28,000, दो आउटस्टैंडिंग जाते आपके एसेट साइड में। ठीक है ना। तो चलो एक क्वेश्चन और मैं आपको, अ, ले लेता हूं, अगर आपको समझ में आ रहा होगा अच्छे से, इसलिए है ना। चलिए एक क्वेश्चन मैं आपके साथ और ले लेता हूं। देखो बस आपसे रिक्वेस्ट है क्वेश्चन नोट कर लेना, सब्सक्रिप्शन का ही है। 2019 31 मार्च 20,000 सब्सक्रिप्शन, इकत-, 2020 31 मार्च सब्सक्रिप्शन 3 लाख और 2021 31 मार्च 30,000। अब क्वेश्चन में कह रहा है 31 मार्च 2019 को जो सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल था वो था 35,000 आउट ऑफ 5,000 वाज नॉट रिसीवेबल।
यानी कि पैंतीस हजार रिसीवेबल था जिसमें पांच हजार नहीं आना, ठीक। और सब्सक्रिप्शन रिसीव इन एडवांस है इकतीस मार्च 2020 को बीस हजार और सब्सक्रिप्शन इकतीस मार्च 2020 को आउटस्टैंडिंग है, आउटस्टैंडिंग ये एडवांस है, ये आउटस्टैंडिंग है, कितना साठ हजार। प्लीज वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को पूरा नोट कर लें। क्वेश्चन में कह रहा है आपको बताना है इकतीस मार्च 2020 का सब्सक्रिप्शन का अमाउंट, तो प्लीज वीडियो को रोक के क्वेश्चन नोट कर लेना। अब मैं आपको समझाता हूं। सबसे पहले हम लोग क्या बनाएंगे सर, हमें चाहिए इकतीस मार्च 2020, इकतीस मार्च 2020 का। तो सबसे पहले हम लोगों ने क्या किया सर, सबसे पहले हमने तीन लाख रुपए जो दे रखे थे वो डाल दिए, ठीक, तीन लाख रुपए डाल दिए। इकतीस मार्च 2019 में कह रहा है कि सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल कितने थे सर, थर्टी फाइव थाउजेंड, जिसमें से पांच हजार रिसीव नहीं होने, तो यानी कि अब एक्चुअल कितने रिसीव होने हैं, थर्टी थाउजेंड ऐड कर देंगे। देन उसके बाद क्वेश्चन में आपसे कह रहा था कि subscription received in advance for the year ended इकतीस मार्च 2020 वर सिक्सटी थाउजेंड और subscription still outstanding as at amounted sixty thousand. अब इसमें देखो हमें क्या करना है। बाकी इसमें जो आपका पुराना वाला फॉर्मेट, इससे जस्ट पिछला वाला क्वेश्चन बताया था, सेम वैसे ही कर देंगे तो आपका सब्सक्रिप्शन का अमाउंट ही आ जाएगा। तो आई होप आपको सब्सक्रिप्शन अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब बारी आती है हमारी कॉस्ट ऑफ गुड्स कंज्यूम। इसके ऊपर बहुत क्वेश्चन आते हैं आपके पास। कॉस्ट ऑफ गुड्स कंज्यूम, इसका मतलब क्या होता है कॉस्ट ऑफ गुड्स कंज्यूम। देखो हमारी जो एनपीओ होती है वो कुछ आइटम्स को कंज्यूम करती है। भाई जैसे कि मान लो कि आपका ऑफिस है तो ऑफिस में क्या कंज्यूम किया जाएगा, स्टेशनरी तो कंज्यूम किया जाएगा। जैसे आपका हॉस्पिटल है तो हॉस्पिटल में क्या कंज्यूम किया जाएगा, मेडिसिन्स। जैसे आपका स्पोर्ट्स क्लब है तो स्पोर्ट्स क्लब में क्या कंज्यूम किया जाएगा, स्पोर्ट्स मटेरियल। तो इन सब में हमें इन सब का एक स्टॉक अकाउंट मेंटेन करना पड़ता है डिटरमाइन करने के लिए कि हमारा इनकम एंड एक्सपेंडिचर में कितना अमाउंट शो किया जाएगा। तो वो हम कैसे करते हैं, देखो वो हम कैसे करते हैं, बैलेंस निकालते हैं हम। हमारा जो बेसिक फॉर्मूला होता है कि जो भी आपको क्वेश्चन में ओपनिंग स्टॉक दे रखा है, ओपनिंग स्टॉक दे रखा है किसका, कंज्यूमेबल गुड्स का, उसमें आप नेट परचेज जो पूरी साल में जो आपने परचेज करी उसको ऐड कर दो, और जो आए, जो यहाँ बैलेंस आए उसमें क्लोजिंग स्टॉक को लेस कर दो, क्लोजिंग स्टॉक को लेस कर दो। ऐसा तो हो जाता है। लेकिन अब एक चीज आती है हमारे पास कि सर नेट परचेज में दिक्कत क्या आती है। अगर आपको क्वेश्चन में नेट परचेज दे रखा है, ठीक, देखो दो चीज होती है हमारी, ओपनिंग क्रेडिटर्स, ओपनिंग, पहली बात ये ओपनिंग स्टॉक कहाँ जाएगा, ओपनिंग स्टॉक अगर हम ओपनिंग बैलेंस शीट बनाएँगे वहाँ जाएगा, और क्लोजिंग स्टॉक कहाँ जाएगा, क्लोजिंग बैलेंस शीट बनाएँगे वो आएगा। कभी कभार क्या होता है, amount of credit purchase is not given the question. कभी कभी क्या होता है कि आपने क्रेडिट परचेज कितना किया उसका अमाउंट नहीं दे रखा, उस केस में जो क्रेडिटर होते हैं कंज्यूमर गुड्स के वो ऑल्सो डिटरमाइन करने पड़ते हैं किस तरीके से। सर मान लो क्वेश्चन में आपसे कह रहा है payment made, payment made for stationery, अगर आपसे बोल रहा है पेमेंट मेड फॉर स्टेशनरी, इस केस में हम क्या करेंगे, इस केस में हमको निकालना पड़ता है नेट परचेस, क्योंकि आपको दे रखा है पेमेंट मेड, ये नहीं दे रखा कि क्रेडिट परचेस कितना हुआ। तो नेट परचेस कैसे निकलता है, क्वेश्चन में जो आपको क्लोजिंग क्रेडिटर्स दे रखे होंगे, क्लोजिंग क्रेडिटर्स, उनको हम क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं, और जो ओपनिंग क्रेडिटर्स होते हैं उसको हम लेस कर देते हैं, तो हमारा आ जाता है नेट परचेस। अगर किसी क्वेश्चन में आपको नेट परचेस का अमाउंट दे रखा है और क्वेश्चन में ये ओपनिंग बैलेंस ऑफ क्रेडिटर्स और क्लोजिंग बैलेंस ऑफ क्रेडिटर्स भी दे रखा है, उस केस में इस ओपनिंग और क्लोजिंग का आपको कुछ नहीं करना। अगर आपको अमाउंट पेड दे रखा है तो अमाउंट पेड में से हम लोगों को नेट परचेज निकालना पड़ेगा, और नेट परचेज कैसे निकालेंगे वो मैं आपको समझा चुका हूँ, ठीक है, क्लियर है, है ना। तो अब देखो मेरी बात, आपको क्या-क्या चीज़ें और थोड़ी अच्छे से देखनी है। बस आपको ये जो पॉइंट याद रखने हैं बेटा, रिसीप्ट एंड पेमेंट में क्या आता है, रिसीप्ट एंड पेमेंट में सारे कैश आइटम आएँगे, नॉन कैश आइटम कुछ नहीं आएगा, कोई भी एडजस्टमेंट नहीं आएगी। इनकम एंड एक्सपेंडिचर मैंने आपको अच्छे से क्लियर किया। ओपनिंग बैलेंस शीट कब बनानी है, क्यों बनानी है, क्लोजिंग बैलेंस शीट कब बनानी है, क्यों बनानी है, ओपनिंग बैलेंस शीट में क्या आएगा, क्लोजिंग बैलेंस शीट में क्या आएगा, इन सारी चीज़ को। कोई चीज़ हमारे पे एडवांस में आई, सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस, कोई आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस का ओपनिंग बैलेंस है, लाइबिलिटी में आएगा, वो डिपेंड करता है कि हम ओपनिंग बना रहे हैं या क्लोजिंग।
तो यहाँ पर आपका एनपीओ बहुत ही अच्छे तरीके से हुआ होगा। अगर आपको फिर भी कोई डाउट रहता है, भाई मैं ये नहीं कहता कि इस वीडियो को देखने के बाद कोई डाउट नहीं रह सकता, फिर भी कोई डाउट रहता है तो उसको मैं क्लियर करूंगा। आप मुझे बताइएगा या तो कमेंट बॉक्स में या व्हाट्सएप करिएगा। व्हाट्सएप मेरा जो नंबर है वो है nine six nine zero one zero five zero four seven. Video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much.